नाम शकार मैं हूँ लीला स्वागत है आपका हमारे चैनल में आज का विषय है दीपामली पर हम सब माल लश्मी को परसंद करने के लिए हम माल लश्मी का पूजन विदिवदान से करते हैं पूरी निष्ठा से करते हैं उस दिन हम मान लश्मी के शमक्ष शुद देशीगी का दीपक भी जलाते हैं पूजा अर्चना भी करते हैं अगर ऐसे में आपके दीपक में फूल बना हो तो समझे आप बहुत ही बागय चली है आपकी पूजा अर्चना भंदना अपासना से मान लश्मी अतिपरसन है मान लश्मी जी ने आपकी पूजा अर्चना भंदना अपासना सभी कार कर ली है और मान लश्मी का आपके घर में आगमन हो चुका है मान आपकी सभी मनुकावनें पूर्ण करेंगी और दोख काष्ट परेशानिया महालाश्मी जी के शीरवास से दूर होंगी आपके गर प्रवार में खुशियां ही खुशियां होंगी ऐसे में आपको जे दो कारिया वच्च करने हैं पहला काम है आप महालाश्मी जी के गैतरी मंतर का जाप आप वच्च करें माल लाश्मी जी की एराधना और स्तुति कारने के लिए एक सिद मंतर है इस मंतर का प्रवाब बहुत ही ब्यापक है साथ ही जे मंतर बहुत ही शक्ती चली है रुसमपूर्ण शर्दा और वाक्ति के साथ नजम पूर्वेक भी महाल लश्मी का गैतरी मंतर का जाप करने से चम्त कारिक फाल की प्रावति होती है आप दिन इस मंतर का जाप वच्च करें आप जाना इस मंतर का 108 वार जाप करना है मंतर के जाप की समय अपना संपूर्ण द्यान महाल लश्मी जी पर ही लगाएं महाल लश्मी के गैतरी मंतर का जाप के जाप की प्रशाथ आप लश्मी चलीसा का पाठ भी वच्च करें आप मा लश्मी जी की आर्थी भी करें गैतरी मंतर के जाब के फाल्स रूप मनोश्य को मा लश्मी की कृपा प्राप्त होती है मा लश्मी की स्तोती और राधना कारने से कभी भी द्रिद्रता नहीं आती है मा लश्मी दन दन्या पर दान करती है स्वक संपति में माहा लाच्मी प्रिदी करती है लाच्मी गैतिनी मंतर के जाव से मान श्यांत रहत अर अकागरवी रहत आप ये दो कारिया अवाच्च कारने चुरू कार दीजिए आप की सभी मनों कामनाई माहा लाच्मी अवाच्च पूरी करेंगे वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए साबस्क्राइब कीजिए थैक्स्वर वाचिंग देस वीडियो